आईबी ने जारी किया अलर्ड पुलिस महकमे में मची हरकंप नमशकार सौगत आप सभी का न्यूस वर भारत में मैं हूँ आपके साथ सहीज शबाब राजधानी पटना के बेउर जेल से एक बड़ी खबर सामने आ रही है आईबी ने एक महदपुर्ण अलर्ड जारी किया है जिसके बाद से पुलिस महकमे में हरकंप मची हुई है आखिर आईबी की रिपोर्ट में ऐसा क्या है जिससे डीजीपी और ग्रह सेचिफ को बेउर जेल जाने पर मजबूर कर दिया आपको बता दी कि आईबी ने बेउर जेल को ब्लास्ट कर उडाने की साजिश की रिपोर्ट दिया है जिसके बाद से बेउर जेल की प्रशाशन के और से छापेमारी की जा रही है वहीं डीजीपी और ग्रह सेचिफ जेल की सुरक्षा का जैजा ले रहा है उनके साथ कई आला अधिकार भी मौजूद है वहीं आईबी के अलर्ट के बाद प्रशाशन ने बेउर जेल के अंदर विशेश सर्च अभियान चलाया बताया जा रहा है कि आईजी के अलर्ट के बाद देर रात तक बेउर जेल प्रशाशन ने अचानक कुख्यातों के वार्ड में आचेक छापे मारी शुरू कर दी वार्डों की सदगणत तलाशी भी ली गई बेउर जेल प्रशाशन के एक्टिव होने के बाद बताया जा रहा है कि पटना के जिला अधिकारी सहीत कई आला अधिकारी बेउर जेल पहुँचे गौर्दलब है कि बेउर जेल में कुख्यात नकसली अजय कानू सहीत कई आतंगवादी भी बंद है इतना ही नहीं बेउर जेल में बंद कुख्यातों की फ्रेज इतनी लंबी है कि उसे लिखना मुश्किल है कुख्यात नकसली अजय कानू को जेल से बाहर लाने के लिए नकसली उने एक बाद जहाना बाद जेल को भी अपना इशायर बनाया था ऐसी ही ताजातरी इन खबरों के लिए देखते रहें न्यूस पर भारत धन्यवाद